हर हर महादेव, जय महाकाल। आज के इस वीडियो में हम गुरुजी द्वारा बताए गए कुछ दो तीन उपाय बताएँगे और ये दो तीन जो उपाय हैं वो आपको दो, तीनों उपाय आपको पूर्णिमा वाले दिन करने हैं। पूर्णमासी के दिन ये किए गए जो उपाय हैं ये बहुत ही ज़्यादा लाभकारी हैं। गुरुजी ने कहा है अगर इनमें से आप कोई भी उपाय करते हैं तो आपके जीवन से जो भी समस्याएँ हैं, जीवन के जो भी कष्ट हैं वो सब समाप्त हो जाएँगे। माता लक्ष्मी की आपको प्राप्ति होगी, धन संपदा आपके यहाँ आएगी और जीवन के जो भी दुख तकलीफ हैं वो सारे समाप्त हो जाएँगे। तो जो पहला उपाय गुरुजी ने बताया है ये भी आपको पूर्णिमा वाले दिन ही करना है। पहला उपाय में आपको क्या करना है, ये उपाय है मनोकामना पूर्ति के लिए। जो आपकी कोई मनोकामना है वो आपकी पूरी नहीं हो पा रही है, बहुत ज़्यादा परेशानी है, संकट है, वो समाप्त नहीं हो पा रहे हैं, तो आपको ये उपाय करना है। इस उपाय में आपको एक लोटा जल लेना है, आपको अपने किचन से जल भर लेना है, पाँच बेलपत्री ले लेनी है और एक कमल गट्टा। ध्यान रखिए, एक लोटा जल, पाँच बेलपत्री और एक कमल गट्टा लेकर आपको जाना है शिव मंदिर। ये उपाय आप सुबह से लेकर रात तक किसी भी समय कर सकते हैं पूर्णमासी वाले दिन। आपको उत्तर दिशा की तरफ मुख कर कर बैठना है। यदि मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड़ है तो आप फिर किसी भी दिशा में बैठ जाइए। अब आपको क्या करना है, वहीं आप जो एक लोटा जल और कमलगट्टा और बेलपत्र लेकर गए हैं पांच, सबसे पहले आपको उस जल में वो कमलगट्टा डालना लेना है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ग्यारह बार या इक्कीस बार आपको जाप करना है। उस जल में डाल लीजिए। उसके बाद जो आप पांचों बेलपत्र लेकर गए हैं, आपको एक एक करके बेलपत्र शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देनी है। ध्यान रखिए, जो बेलपत्री की चिकनी वाला साइड होती है वो आपको इस तरीके से चढ़ानी है कि शिवलिंग में स्पर्श करें। पांचों बेलपत्री आप समर्पित कीजिए और पांचों बेलपत्री की जो डंडी है वो जलाधारी की तरफ होनी चाहिए। इस तरीके से आपको बेलपत्र समर्पित कर देनी है। उसके बाद वो जो कमलगट्टे वाला जल है जिसमें आपने कमलगट्टा डाला है, वो जल आपको इन्हीं बेलपत्री के ऊपर अपनी मनोकामना बोलते हुए और चंद्रेश्वर महादेव के नाम का स्मरण करना है। ध्यान रखिए, आपको चंद्रेश्वर महादेव के नाम का स्मरण करते हुए वो जल शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है और फिर वहीं थोड़ी देर बैठकर आपकी जो विशेष मनोकामना है उसके लिए बाबा से प्रार्थना करनी है। गुरुजी ने कहा है कि यदि आप उपाय इस पूर्णमासी वाले दिन करते हैं, पूर्णिमा के दिन, तो आपकी जो भी विशेष मनोकामना है वो अवश्य पूरी होगी। एक दूसरा उपाय गुरुजी ने बताया है वो धन प्राप्ति के लिए। यदि आपके जीवन में आर्थिक संकट बहुत है, धन की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो आपको इस उपाय को करना है। ये उपाय भी आपको पूर्णिमा के दिन करना है और सुबह से रात तक किसी भी समय आप ये उपाय कर सकते हैं। इस उपाय में बस आपको एक लोटा जल लेना है। आप अपने किचन से जल भरिए, जो भी मटका, बाल्टी, आरओ जहाँ जो भी है किचन में, उससे आपको जल भरना है और आपको एक सफ़ेद फूल ले लेना है। सफ़ेद फूल आप कोई सा भी ले लीजिए, चाहे आंकड़े का ले लीजिए या कोई भी ले लीजिए, लेकिन बस आप केतकी का फूल ना लें। ध्यान रखें, कभी भी आप शिव जी की पूजा करें तो केतकी का फूल कभी भी भूल कर भी ना लें। तो आपको एक सफ़ेद रंग का फूल ले लेना है केतकी के फूल को छोड़कर। अब एक लोटा जल और एक फूल लेकर आपको जाना है शिव मंदिर। वहाँ जाकर हमेशा की तरह जैसे गुरुजी बताते हैं कि उत्तर दिशा की तरफ आपको मुख कर कर बैठना है। और फिर जो आप जल लेकर गए हैं उस जल को आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। जल समर्पित करने के बाद आप जो एक फूल लेकर गए हैं उस फूल को शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है और आपकी जो भी मनोकामना है धन से संबंधित वो आपको भगवान से प्रार्थना करनी है। गुरुजी कहते हैं इस उपाय को अगर आप पूर्णिमा के दिन करते हैं तो आपके जीवन से धन की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी और आपको जो भी कार्य करेंगे धन प्राप्ति के लिए उसमें आपको अवश्य सफलता मिलेगी। एक उपाय गुरुजी ने और बताया है, ये उपाय भी आपको पूर्णिमा वाले दिन करना है और ये उपाय भी धन प्राप्ति के लिए ही है, लेकिन इस उपाय को आपको अपने घर में करना है, घर में करना है और रात शाम के समय यानी जब सूर्य अस्त हो जाए उसके बाद करना है। इस उपाय में आपको एक आटे का दीपक प्रज्वलित कर लेना है, चाहे आप मिट्टी का ले लीजिए चाहे आटे का। उस दीपक में आपको एक लंबी बाती बनानी है, ध्यान रखिए आपको लंबी बाती डालनी है और गाय का देसी घी डालना है। और उस दीपक को और एक हरी इलायची ले लेनी है, जो छोटी इलायची होती है हरी, वो आपको ले लेनी है। और इस दीपक को लेकर आपके जहाँ तुलसी माता का पौधा है, तुलसी मैया है, वहाँ आपको ले जाना है और उस दीपक को प्रज्वलित करना है तुलसी माता की तरफ। तुलसी जो दीपक की जो बाती है वो उत्तर की तरफ होनी चाहिए, ध्यान रखिए दीपक की जो बाती जल रही है प्रज्वलित जो आपने की है वो उत्तर दिशा की तरफ होनी चाहिए। इस तरीके से आपको दीपक प्रज्वलित कर देना है। दीपक प्रज्वलित करते समय आपको ओम महालक्ष्मी नमः का जाप करना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करना है और वो जो हरी इलायची है वो आप मंत्र जाप करते समय उसी दीपक में आपको डाल देनी है। ये उपाय कीजिए सूर्यास्त के बाद पूर्णिमा वाले दिन, देखिएगा आपके घर में माता लक्ष्मी की हमेशा कृपा बरसती रहेगी, हमेशा धन धान से आपका घर भरपूर रहेगा और आप जो भी कार्य करेंगे धन प्राप्ति के लिए वो आप उसमें आपको सफलता मिलेगी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखिए।